आखिरकार Anupama और किंजल का होगा मिलन। मांग ली अपनी मम्मी से किंजल ने माफी। Star Plus के शो Anupama की कहानी में काव्या तो अब पूरी तरीके से नागिन बनती जा रही है, जहां बार-बार अब शाह हाउस में झगड़े करवाने की फिराक में रहती है काव्या। तो वहीं सबसे इजी टारगेट अब काव्या ने समझा था कि किंजल होने वाली है और किंजल का पूरी तरीके से ब्रेन वॉश भी कर दिया था काव्या ने और उसी की मम्मी Anupama के खिलाफ भी कर दिया था। तो वहीं अब किंजल को अपनी गलती का एहसास होने वाला है, क्योंकि किंजल तो किंजल है, काव्या नहीं, और अपनी मम्मी से वो कितने दिन दूर रहेगी। तो वहीं अब किंजल Anupama को सॉरी कहती हुई नजर आने वाली है और फिर एक बार अपनी असली सासू माँ अपनी Anupama के पास लौट जाने वाली है और अब सॉरी कहते हुए अपनी प्यारी मम्मी को पीछे से गले भी लगा लेने वाली है। और फाइनली अब हमारी Kinju baby back to Shah house हो जाने वाली है और वहीं बस दांत पीसती रह जाने वाली है काव्या। तो वहीं काव्या अब नई नई चालें और सोचती हुई नजर आने वाली है कि किस तरीके से शाह परिवार में दरार लाई जाए। तो क्या Anupama अब काव्या की बुरी नजरों से अपने परिवार को बचा पाएगी? देखना काफी ज्यादा दिलचस्प होने वाला है। तो आगे की सारी अपडेट्स के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल, लाइक कीजिए इस वीडियो को, कमेंट्स अपनी व्यूज जरूर बताएगा और साथ-साथ हमारे चैनल की नोटिफिकेशन ऑन करना भी बिल्कुल भी ना भूलें।